कहाँ जाती थी भाई? जब भारत में जब भी उनकी यात्रा होती थी वो देखती थी ओनली कोई ठीक ठाक चल रहा है तो कोई लंगड़ के चल रहा है, तो किसी कोई गोरा है तो कोई काला है तो कोई सांवला है। फैमिली के अंदर विकलांग बच्चे को भी देखा, विकलांग लोगों को भी देखा। इस चैप्टर के अंतर्गत, इस निबंध के अंतर्गत, ठीक है ना, भारत में रह रहे लोगों की प्रशंसा की, खूब की, खूब बढ़िया से प्रशंसा की। तो आज के इस सेकेंड लास्ट चैप्टर का नाम क्या है? India through travellers eyes, मतलब कि यात्रियों के नज़र में भारत कैसा है। मतलब कैसा है नहीं, मतलब कुल मिला जुला करके इसका हिंदी हुआ यात्रियों के नज़र में भारत। तो हमने थोड़ा सा उसमें अदरक लहसुन प्याज लगा करके एक सेंटेंस को पूरा कर दिया कि यात्रियों के नज़र में भारत, ठीक है ना, यानी कि यात्रियों के नज़र में भारत कैसा है, ठीक है। यह एक निबंध है। क्या है जी? यह एक निबंध है। ये सेकेंड लास्ट चैप्टर है और ये भी आपको summary में सबसे ज़्यादा ऑप्शन में देखने को मिलता है कि India Through Traveller's Eyes से एक summary लिखिए। और summary कितना में लिखना होता है? 100 टू 120 वर्ड्स में लिखना होता है, यानी 100 से 120 वर्ड में लिखना होता है। बहुत ही मज़ेदार होने वाला है ये ऐसे और आपके दिमाग में पूरा फिट होने वाला है। क्यों? क्योंकि बहुत ही आसान भाषा में इंग्लिश जो हमारे और आपके बीच में this that करके जो इंग्लिश बोला जाता है ना, जैसे I go, you go, he go, she goes, हैं, ये सब जितने भी इंग्लिश जो नॉर्मल हम लोग बोलते हैं ना कि what is your name यार, तो आप बोलते हैं कि my name is Rohan Kumar, my name is Sohan Kumar, जो भी अदरक लहसुन प्याज नाम है वो आप बोलते हो। क्यों? क्योंकि ये आसान भाषा में इंग्लिश आप बोलते हो। अब मान के चलिए कि थोड़ा देर के लिए मैं पूछ दूँ कि to whom are you called by the name, ठीक है ना, आप किस नाम से पुकारे जाते हैं, ठीक है ना, या by which name are you called, ठीक है ना, किस नाम से पुकारे जाते हैं। अगर इसको पूछना होगा तो आसान से आसानी भाषा में हम ऐसे भी तो पूछ सकते हैं कि what is your name. अब आप चाहें तो आंसर इसको टेढ़िया के भी दे सकते हैं। कैसे दे सकते हैं? तो दे सकते हैं कि I am called Rohan Kumar या I am called by the name of Rohan Kumar. लेकिन इसको टेढ़िया के देने की क्या जरूरत है, उसको आसान भाषा में ये भी तो बोल सकते हैं my name is Rohan Kumar, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं आसान भाषा में ही summary पढ़ा रहा हूँ, दिमाग में बैठाना है, सुनिएगा ध्यान से। सबसे पहले मेरी आदत है कि इस चैप्टर के मतलब बारे में थोड़ा बहुत बता दूं, क्या जहाँ से ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है, India Through Traveller's Eyes ये क्या है, स्पीच है कि ऐसे है कि स्टोरी है, तो आप बताएंगे कि यह एक ऐसे है, ठीक है, निबंध है। अब बात करते हैं कि ठीक है, तो इसके राइटर कौन है भाई, राइटर कौन है, तो ये है pearl s Buck, ठीक है ना। अच्छा, इनकी जन्म क्या है, तो 26 जून 1892। इनकी मृत्यु कब हो गई, तो 6 मार्च 1973 को। बात साफ हो गई। अब चलिए बिना देर किए हम लोग 100 टू 120 के बीच में वर्ड मतलब जितने मतलब क्या बोलते हैं 100 टू 120 के बीच में जितने भी शब्द को जोड़ करके हम लोग जो एक summary तैयार किया ना, उसको पूरा बढ़िया से समझ लेते हैं। सुनिएगा ध्यान से, summary क्या है, सारांश क्या है, ठीक है ना। India through travellers eyes, सुनिएगा ध्यान से, मैं एक बात बता रहा हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ठीक है ना। देखिए summary तो सबको ही लिखने को बताता है, बट मैं जो बता रहा हूँ ना, इससे आपको 5 का 5 नंबर मिलेगा, यानी 4.5 भी नहीं हो सकता है, 4 नंबर भी नहीं हो सकता है, यानी 5 का 5 मिलेगा, क्योंकि first impression is the last impression. अगर आपको summary लिखने का सही ढंग नहीं पता है ना, तो आपका नंबर कट जाएगा। ऐसे ही this day अदरक लहसुन प्याज लिख देने से आपको नंबर नहीं मिलने वाला है।
आपको सही जानकारी होना चाहिए। जिस तरीके से एप्लीकेशन का स्टार्टिंग और लास्ट एग्जामिनर देखता है ना, उसी तरीके से Summary का भी लास्ट और स्टार्टिंग देखता है। उसके बाद से आप बीच में कुछ भी लिखो नो प्रॉब्लम, लेकिन स्टार्टिंग और लास्ट जरूर देखता है। 2-4 लाइन 5 लाइन तक स्टार्टिंग देखता है और 1-2 लाइन लास्ट वाला देखता है, तब जा करके आपको फुल्ली 5 नंबर दे देता है। सुनिएगा ध्यान से, कभी भी किसी भी चैप्टर के बारे में जब Summary लिखा जाता है ना, तो बाबू सबसे पहले लिखा जाता है चैप्टर का नाम, इंडिया थ्रू ट्रेवलर्स आई, ये चैप्टर का नाम है। अब ये क्या है, तो is an essay, यह एक निबंध है। दिमाग में बैठाते जाइएगा, यह एक निबंध है। अब ये किसके द्वारा लिखा गया ये भी दर्शाना होता है, which was written by Pearl S Buck, यानी कि ये pearl S Buck के द्वारा लिखा गया है, ठीक है ना। क्या है भाई, यह एक निबंध है। सुनिएगा, इन this essay, इस निबंध में अब क्या कहते हैं जरा सुनिएगा। The mutual coordination and care of each other among the poor farmers and poor people living in the village in India has been explain. अच्छा देखिए, इसको आसान करके समझाने के हम तरीके को बता रहे हैं। सुनिएगा, in this essay discussed about या एक्सप्लेन्ड अबाउट, तो ये चाहते तो हैज़ बीन एक्सप्लेन्ड पहले लिख देते हैं और इट लगा के लिख सकते थे, लेकिन मैंने क्या किया कि इसको लास्ट में लिखा, फिर भी मैं आपको इसका हिंदी समझा रहा हूँ। सुनिएगा, in this essay, हाँ, इस निबंध में the mutual coordination, आपसी तालमेल, केयर ऑफ ईच अदर, एक दूसरे की देखभाल, ठीक है ना, लोगों का, ठीक है ना, किस प्रकार के लोगों का, जो गरीब किसान हैं, जो गरीब लोग हैं, ठीक है ना, लिविंग इन the village, जो गांव में रह रहे हैं, इन इंडिया यानी भारत के गांव में रह रहे लोगों, जो गरीब है, जो किसान है, ठीक है ना, उसके गरीबी और उन गरीब किसानों यानी निर्धन किसानों के बारे में इस निबंध के अंदर व्याख्या की गई है। बातें आपको समझ में आ गई, सुनिएगा ध्यान से। इन this essay, इस निबंध में the mutual coordination and care, यानी कि जो आपसी तालमेल और देखभाल है ना, उसी के बारे में एक्सप्लेन की गई है, ठीक है ना। Each other among the poor farmers, जो निर्धन किसान है और जो निर्धन सॉरी जो गरीब लोग हैं, ठीक है ना। और कहाँ रहते हैं भाई, जो गांव में रहते हैं, भारत के गांव में रहते हैं, जो भारत में गांव देहात के रहने वाले लोग हैं ना, उसमें के किसानों और गरीब लोगों के बारे में इस चैप्टर के अंदर, निबंध के अंदर डिस्कस की गई है। अब सुनिएगा ध्यान से। The author was an American by birth. ये जो लेखिका है ना pearl S Buck, ये जन्म से ही, बर्थ से ही एक अमेरिकन है। बट लेकिन spend most of his time, his life या मोस्ट ऑफ his time, ये भी आप कह सकते हैं, spend most of his time और लाइफ, नो प्रॉब्लम, कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है ना। स्पेंड कौन स्पेंड, यानी Pearl S Buck spend most of his life या टाइम इन चाइना, उसने अपना जीवन, ठीक है ना, सबसे ज़्यादा चाइना में बिताया है, यानी अपने जीवन का सबसे ज़्यादा समय किस में बिताया, चाइना में। इन स्पाइट ऑफ it, इसके बावजूद भी, She describes, वह व्याख्या करती हैं, her deep affection and love, अपने गहरी प्यार मोहब्बत को, ठीक है ना, for the poorest people and farmers of India, जो भारत के गरीब किसान हैं, जो गरीब लोग हैं, उसके गहरे प्यार और गहरी मोहब्बत के बारे में ये अपना व्याख्या करती है। किस प्रकार की मोहब्बत है जी, ज़रा देखते हैं, सुनिएगा। वो कहती हैं, she says that, वो कहती हैं कि when I was small, जब मैं छोटी थी, ठीक है ना, I often use to listen, मैं अक्सर सुना करती थी, ठीक है ना। pearl s. Buck कह रही हैं इस निबंध में कि जब मैं छोटी थी ना तो मैं अक्सर सुना करती थी। आप लोग भी छोटे होंगे तो कुछ ना कुछ अक्सर सुना करते थे। अब ये क्या सुना करती थी, सुनिएगा। फ्रॉम my father, अपने पिताजी से, about the poor and poor farmers of India, यानी भारत के गरीब और गरीब किसानों, यानी भारत में रह रहे गरीब लोगों और निर्धन किसानों के बारे में ये अक्सर जो है ना, छोटी जब थी तो अपने पिताजी से ये सुना करती थी। सुनिएगा, when ever, जब कभी, I went to, ये कह रही हैं, सुनिएगा, pearl s. Buck कह रही है कि whenever I went to India, जब भी मैं भारत जाती थी, I never saw, मैं कभी नहीं देखती थी, it in its entirely, यानी पूरे भारत को मैं नहीं देखती थी। मैं, इनका कहना है कि जब भी मैं भारत जाती थी, जब भी मेरा भारत की यात्रा होती थी, तो मैं संपूर्ण भारत को नहीं देख पाती थी, ठीक है ना। In spite of all thing, इसके बावजूद भी India has always been the backdrop to my life. वो कह रही हैं कि मैं संपूर्ण भारत को नहीं देख पाती थी, फिर भी जो इंडिया है ना, जो भारत है ना, India has always been the backdrop to my life, ये हमारे जीवन का पृष्ठभूमि रहा है। बैकड्रॉप के जगह पर आप बैकग्राउंड भी कह सकते हो, नो प्रॉब्लम। बैकड्रॉप थोड़ा सा अगर टफ इंग्लिश यूज हो गया है यहाँ पर, तो आप बैकड्रॉप के जगह पर बैकग्राउंड भी यूज़ कर सकते हो कि it India has always been the background to my life. इनका कहना है कि मैं भले ही भारत में जब यात्रा करती थी संपूर्ण भारत को नहीं देख पाती थी, लेकिन फिर भी भारत हमारे जीवन का एक पृष्ठभूमि रहा है। I also learn about Buddha's thought, मैंने बुद्धा के थॉट को भी जानी, ठीक है ना, बुद्धा's हिस्ट्री को भी पढ़ी, यानी कि ये कह रही है कि मैंने बुद्धा के मतलब विचार को भी जानी, उनके इतिहास को भी पढ़ी। She says that, वह कहती हैं कि कौन, Pearl S Buck, when I came to India, जब मैं भारत आती थी, ठीक है ना, I neither saw the Taj Mahal, मैं कभी ताजमहल नहीं देखती थी, नॉर फतेहपुर सीकरी, और ना ही मैं फतेहपुर सीकरी देखती थी, nor the Red Fort of Delhi, और ना ही मैं दिल्ली का रेड फोर्ट देखती थी। वो क्या देखती थी, जब भी देखती थी ना, भारत के गरीब और निर्धन किसानों को देखती थी। तभी तो जाकर के भारत में रह रहे गरीब और निर्धन किसानों के बीच उनका गहरा प्यार रहा है। तो चलिए यहाँ तक अगर आपको समझ में आ गया तो ले लीजिए स्क्रीन शॉट।
तो कुल मिला जुला करके अब हम लोग नेक्स्ट पैराग्राफ को समझ लेते हैं और दिमाग में फिट कर लेते हैं। सुनिएगा, शी यानी बोले तो ऑथर यानी लेखिका का कहने का मतलब यह है कि when ever I went, जब भी मैं कभी जाती थी, I only saw, कहाँ जाती थी भाई, जब भारत में जब भी उनकी यात्रा होती थी वह देखती थी, ओनली साव मतलब I only saw, वो कह रहे हैं कि मैं हमेशा देखती थी, I only saw सिर्फ देखती थी, the poor people, हमेशा गरीब लोगों को देखती थी, ऑफ इंडिया यानी भारत के गरीब लोगों को देखती थी, ठीक है ना, एंड the poor farmers, और इतना ही नहीं मैंने निर्धन किसानों को देखती थी, ठीक है ना, इनका ये कहना, ऑफ the village, जो गांव में रह रहे हैं। Not only so but इतना ही नहीं, I also observe, मैंने ये भी ऑब्जर्व किया, मैंने ये भी मतलब पुनरावलोकन किया, डैट कि पीपुल have different beliefs, लोगों की अलग अलग जो है ना विचारधारा है, रिलीजन्स है, धर्म है, different state of different language है, यानी अलग अलग राज्य की अलग अलग भाषाएं हैं, एंड डिफरेंट बॉडी फीचर्स, और अलग अलग शरीर की मतलब जो है ना विशेषताएं हैं। मतलब किसी का मतलब समझिए तो मतलब कोई ठीक ठाक चल रहा है तो कोई लंगड़ के चल रहा है, तो किसी कोई गोरा है तो कोई काला है तो कोई सांवला है, मतलब ये सारी चीज़ें बता रही हैं। इन स्पाइट ऑफ this, इसके बावजूद भी they still live with each other, मतलब कोई मान लीजिए गोरा है काला है, मतलब किसी भी तरीका का हो, फिर भी वो देख रही हैं कि इसके बावजूद भी फिर भी they still live with each other, वे लोग एक दूसरे से प्यार से रह रहे हैं, विथ लव, यानी एक दूसरे से क्या रह रहे हैं, प्यार से रह रहे हैं, कोई झगड़ा झंझट नहीं है, बड़े इत्मीनान से रह रहे हैं। I saw her in that, सुनिएगा ये कह रहे हैं कि मैंने ये भी देखा कि in that I saw her in that joint family, यानी इन्होंने देखा कि जॉइंट फैमिली जहाँ पर है, ठीक है ना, वे डिसेबल एंड एल्डर्स, जहाँ पर विकलांग है चाहे बड़े हैं, ठीक है ना, आर रेस्पेक्टेड, उनको क्या किया जा रहा है, सम्मान दिया जाता है, ठीक है ना, and disable are taken care of, यहाँ तक कि विकलांगों को माने ज़्यादा से ज़्यादा क्या किया जाता है, उनकी देखभाल किया जाता है। मतलब ये क्या कहना चाहती है, मैंने ये भी देखी, I saw her in that, मतलब मैंने उन लोगों को इस तरीके से देखी डैट की ज्वाइंट फैमिली, मैंने जो ज्वाइंट, मैंने क्या बोल रही है, इनका कहना ये है ना कि मैंने संयुक्त परिवार को भी देखा, मैंने ज्वाइंट फैमिली को भी देखा, और उस ज्वाइंट फैमिली के अंदर विकलांग बच्चे को भी देखा, विकलांग लोगों को भी देखा, ऐसे ऐसे ज्वाइंट फैमिली देखा जिसमें विकलांग लोग हैं, और कहीं ना कहीं से अगर कोई विकलांग है तो कोई मान लो कि बड़ा है तो बड़ों का इज्जत, और मैंने विकलांगों का मतलब केयर, मतलब मैंने ये सारी चीज़ें देखा, और बड़ों का इज्जत और साथ ही साथ जो डाइजेबल है उसको भी मैंने रेस्पेक्ट करते हुए लोगों को देखा। And disable are Taken care of, और यहाँ तक कि मैंने ये भी देखा कि यहाँ पर विकलांगों को बहुत अच्छे तरीके से देखभाल किया जाता है। कुल मिला जुला करके ओवरऑल, माने कुल मिला जुला करके, ठीक है ना, the writer has praised the people living in India. Writer जो है ना, जो लेखिका है ना pearl s Buck, इस चैप्टर के अंतर्गत, इस निबंध के अंतर्गत, ठीक है ना, भारत में रह रहे लोगों की प्रशंसा की है, खूब की है, खूब बढ़िया से प्रशंसा की है। तो कुल मिला जुला करके जो आपके Class 12 English का जो ये सेकेंड लास्ट चैप्टर है ना, ये सेकेंड लास्ट चैप्टर कुल मिला जुला करके ये जो 10वां चैप्टर है ना, मैं बहुत अच्छे ढंग से आपको ये summary समझाने की कोशिश किया। आशा करते हैं कि ये बहुत ही अच्छे ढंग से आपके दिमाग में फिट हो गया होगा, बहुत ही अच्छे ढंग से आप समझ गए होंगे। नो डाउट आप वीडियो को लाइक करके जाएंगे, दोस्तों में शेयर करेंगे, व्हाट्सएप वगैरह चलाते होंगे तो वहाँ पर आप क्या करेंगे, स्टेटस लगा देंगे, क्योंकि आपको भी तो एक छोटी सी गुरु दक्षिणा बन रहा है ना, तो आप स्टेटस लगा देंगे। और आप वीडियो पर कमेंट वगैरह नहीं करते हैं कि सर बहुत अच्छा, ठीक है ना, इसके बाद ये लेकर के, इसके बाद वो लेकर, थोड़ा सा आप लोग कमेंट वगैरह भी कीजिए, आप लोग थोड़ा सा अपनी सजेशन दीजिए कि इसके बाद अब क्या किया जाए। चूँकि देखिए प्रोज जैसे ही ख़त्म हो जाएगा, ठीक है ना, तो याद रखिएगा कि अब हम ऑब्जेक्टिव कराएंगे, ठीक है ना, ऑब्जेक्टिव कराएंगे। फिर अगर आपकी कमेंट रही तो मैं सब्जेक्टिव भी कराऊंगा। ओवरऑल हर तरीके से मैं आप सभी को Class 12 English की ज़बरदस्त तैयारी करवा करके आपको 100 में 100 दिलाऊंगा। और हाँ, एक ज़रूरी सूचना अंततः मैं ये कहना चाहूँगा कि जो शॉर्ट्स वीडियो के माध्यम से या जो मैं मान के चलिए कि लॉन्ग वीडियो के माध्यम से जो बेसिक ग्रामर टू एडवांस हम जो सीरीज़ शुरू किए हैं ना, मतलब ओकेजनली वहाँ पर भी वीडियो मतलब उस प्लेलिस्ट में आपको देखने को मिल रहा है डेली बाय डेली या कभी अल्टरनेटली, मतलब वीडियो वहाँ पर मतलब अपलोड किए जा रहे हैं। तो उस वीडियो को आप देख करके चलिए। मैं पार्ट ऑफ स्पीच से उस सीरीज़ का सफ़र शुरू किया हूँ, बिल्कुल बेसिक टू मतलब हम लोग का एडवांस का जो है ना वो जर्नी है, तो वो पूरा समाप्त होने में थोड़ा समय लगेगा, लेकिन फिर भी मतलब आपकी एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सिर्फ 10th and 12 के लिए ही नहीं, बल्कि मतलब मान के चलिए कि इस भारत के अंदर जो भी कंपटीशन एग्जाम हो रहा है, जहाँ इंग्लिश कंपलसरी है और जहाँ पर इंग्लिश का एग्ज़ाम देना ज़रूरी है, वहाँ पर ये ग्रामर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मैं सब कुछ ध्यान में रख करके मैं ग्रामर बेसिक टू एडवांस का सीरीज शुरू कर दिया हूँ। आप सभी का कमेंट भी बहुत प्यारा प्यारा आया था, इसलिए मैं वहाँ शुरू कर दिया हूँ। तो उस प्लेलिस्ट को आप देखिएगा, उसमें बहुत सारे वीडियो, उस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए, और ये जो वीडियो देखा आप दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि इस वीडियो का फ़ायदा वो भी उठा सके। एग्ज़ाम बहुत करीब है, आपको समय को वेस्ट नहीं करना है। अब तो कम से कम कंसंट्रेट हो जाइए, क्योंकि 4-5 महीने एग्ज़ाम बचे हैं। तो अगर आपको बिहार टॉप करना है ना, तो अभी से ही पूरा का पूरा एकदम जी जान लगा दीजिए, तैयारी में लग जाइए। मात्र 150 दिन बचे हैं, 150 दिन में पूरा का पूरा जो है ना बढ़िया तरीके से तैयारी कर लीजिए। इंग्लिश से दूर भागने की ज़रूरत नहीं है, इंग्लिश में 100 में 100 दिलवाने की गारंटी मेरी है। ये प्रोस खत्म होने के बाद ऑब्जेक्टिव कराऊंगा, कहिएगा तो लाइव करा दूंगा या ऑफलाइन अपलोड कर दूंगा। और साथ ही साथ मैं एक और चीज़ आप सभी के बीच में बता देना चाहता हूं कि अगर जो Class 12 English का मान के चलिए कि ये खत्म हो जा रहा है, जैसे एग्ज़ाम नज़दीक आएगा ना, तो जो ग्रामर मतलब जो पूछा जाता है ना मतलब एक क्या बताऊं, एकदम टारगेट करते हुए जो पूछता है, जिस टॉपिक से पूछता है वही चीज़ मैं पढ़ा दूंगा। हो सकता है 2-4 वीडियो के माध्यम से वो ग्रामर आपको पूरा आप सभी के बीच ये वीडियो के माध्यम से शेयर कर दूंगा। तो यहाँ तक हमने जो कुछ भी बताया समझाया, हो सकता है कि आपको ये दिमाग में फिट हो गई होगी। तो दोस्तों मैं इस वीडियो को शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को प्यार दीजिए, सपोर्ट दीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, दूसरों को भी सब्सक्राइब करने के लिए मोटिवेट कीजिए। आपके पास इतनी मोटिवेशन है कि आप दूसरों को कह करके मोटिवेट करके और इस चैनल को सपोर्ट और बहुत ज़्यादा जो है ना प्यार दे सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।